महाप्रसाद जननी सर्व सौभाग्यवर्धिनी आदि व्याधि हरा नित्यम तुलसी त्वं नमस्ते। ओम श्री तुलसीयाय नमः। ओम श्री वृंदाय नमः। ओम श्री हरिवल्लभाय नमः। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का PEOPLE EXPRESS चैनल में स्वागत है। आज हम इस वीडियो में माँ तुलसी से जुड़े कुछ प्रश्नों के ऊपर चर्चा करेंगे। विष्णु प्रिय तुलसी जी का जहाँ पर भी वास होता है, वहाँ हमेशा शुभ होता है। पुरातन सनातन धर्म ग्रंथों में भी महाप्रसाद जननी सर्व सौभाग्यवर्धिनी तुलसी जी के गुणों और उनकी उपयोगिता के बारे में वर्णन मिलता है। न केवल मनुष्य जीवन में धार्मिक महत्व है इनका, बल्कि यह आयुर्वेदिक महत्व भी रखती हैं। इसलिए यह बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है कि माँ तुलसी जी के बारे में हम सही जानकारी प्राप्त करें और उनकी सही तरीके से हम सेवा पूजा करें। सर्वप्रथम जानते हैं कि घर में तुलसी जी का पौधा कब और कहाँ लगाना चाहिए। कई धार्मिक कथाओं में तुलसी जी का जिक्र किया गया है। तुलसी जी का पौधा घर के आँगन या घर के समीप हमेशा गमले में लगाना चाहिए। मान्यता के अनुसार तुलसी का पौधा घर में कार्तिक माह गुरुवार के दिन उत्तर पूर्व दिशा में लगाने से बेहद सुख की प्राप्ति होती है। नए पौधे मुख्य रूप से वर्षा ऋतु में उगते हैं और शीतकाल में फूलते फलते हैं। अगर आप फ्लैट में रहते हैं तो तुलसी जी का पौधा आप अपने सोने के कमरे की बालकनी में लगा सकते हैं, जहां पर पर्याप्त मात्रा में सूर्य का प्रकाश आता हो। तुलसी पौधा सामान्य रूप से दो तीन वर्षों तक हरा बना रहता है। इसके बाद इसकी वृद्धावस्था आ जाती है। पत्ते कम और छोटे हो जाते हैं और इसकी शाखाएं सूख जाती हैं। इस समय उसे हटाकर आप नया पौधा वहां पर लगाएं। अगला प्रश्न जो आता है वह है कि तुलसी का पौधा कैसे लगाएं। बारिश का मौसम अन्य अर्थात जून-जुलाई का जो महीना होता है, जहां तापमान 20 से 30 डिग्री के बीच होता है, तब तुलसी रोपण के लिए सबसे बढ़िया समय होता है। तुलसी लगाने के लिए काली मिट्टी सबसे उचित मानी जाती है, अन्यथा आप सामान्य मिट्टी भी ले सकते हैं। केवल मिट्टी जो पीले रंग की हो उसका प्रयोग ना करें। तुलसी एक आयुर्वेदिक पौधा है, इसलिए इसमें रासायनिक खाद ना डालें या किसी प्रकार का उर्वरक और ना डालें, सिर्फ इसमें जैविक उर्वरक का ही प्रयोग करें। इसमें रोजाना पानी दें और दो से तीन महीने तक पौधे को थोड़ी सी छांव में रखें, जहां आप ज़्यादा धूप ना लगे, हल्की हल्की धूप ही लगाएं, ताकि पेड़ और पौधों और इसके पत्तों को तेज धूप से नुकसान ना हो। अगला प्रश्न आता है कि अगर हम तुलसी लगाएं तो हमें किस प्रकार की तुलसी लगानी चाहिए।
तुलसी के सामान्य कई प्रजातियां पाई जाती हैं, जैसे मरुआ तुलसी, राम तुलसी, वन तुलसी, अरण्य तुलसी, कपूर तुलसी, काली तुलसी। इसमें आसिमम सेक्टम को प्रधान या पवित्र तुलसी माना जाता है। आसिमम सेक्टम यानी पवित्र होली तुलसी दो तरह की होती हैं, हरे पत्तों वाली श्री तुलसी या बैंगनी या श्याम पत्तों वाली कृष्ण तुलसी। माना जाता है कि ये दोनों ही प्रकार की तुलसी एक समान गुणकारी होती हैं, तो आप इनमें से किसी को भी अपने घर में लगा सकते हैं। अगला प्रश्न है कि तुलसी जी की पूजा कब और आप कैसे करें? प्रातः स्नान के पश्चात तुलसी जी के पौधे को जल दें और उसकी परिक्रमा करें, पूजा अर्चना करें और मंत्रों का जाप करें। सायंकाल में तुलसी जी के पौधे के नीचे दीपक को प्रज्वलित ज़रूर करें। तुलसी जी का जो पूजा का दीपक रोज़ाना दो बार लौंग डाल के जलाएँ। पूजा के बाद घंटा और शंख अवश्य बजाएँ। अगला प्रश्न उठता है कि तुलसी जी की जब हम पूजा कर रहे हो तो उस समय हमें कौन सा मंत्र का उच्चारण करना चाहिए? तो आपको बता दें कि तुलसी जी की पूजा करते समय चित्रपट पर दिखाए जा रहे हैं इस मंत्र का जाप करें और साथ में ही जब जल आप चढ़ा रहे हो तो इस मंत्र का जाप करें। तुलसी जी की पूजा कर कब करनी चाहिए, इसके साथ साथ हमें यह भी जानना बहुत आवश्यक होता है कि तुलसी जी की पूजा हमें कब नहीं करनी चाहिए। तो जब किसी भी स्त्री का मासिक धर्म चल रहा हो तो उस समय तुलसी जी की पूजा माँ या बहन न करें, क्योंकि तुलसी जी एक पवित्र पौधा है। भूल कर भी तुलसी जी के पौधे को दक्षिण दिशा में नहीं रखना चाहिए। इस दिशा में रखी हुई तुलसी हमेशा आपके लिए अशुभ फल ही देगी। रविवार के दिन तुलसी जी की पूजा करना या उसके पत्तों को तोड़ना जो है वो वर्जित है। इससे आपके ऊपर प्रतिकूल प्रभाव पड़ सकता है। तुलसी जी पर अगर बहुत सारी मंजरी लग जाए या आप उस मंजरी को तोड़ दें या उसके स्थान पर आप नई मंजरी वाली तुलसी को हटाकर नई तुलसी को स्थापित कर सकते हैं। माना जाता है कि तुलसी जी पे जब ज़्यादा मंजरी आ जाती है तो तुलसी जी कष्ट में होती हैं, जिस कारण वह आपके घर पर विपदा ला सकती हैं। बेहतर है कि आप नई तुलसी उन्हें हटाकर लगा दें। उम्मीद है हमारी दी गई जानकारी आपके काम आएगी। आपके परिवार और आप पर मां तुलसी की हमेशा कृपा बनी रहे। धन्यवाद।